नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे सिंपल pharmacy study channel में स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे dopamine injection के बारे में दोस्तों बात करेंगे। दोस्तों my self Dharmendra pharmacist, मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूं। मैं इस चैनल पे आपको मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी और pharmacy से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देता रहता हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो dopamine injection होता है ये आखिरकार क्या है। दोस्तों ये सिंपैथोमाइमेटिक एगोनिस्ट क्लास की मेडिसिन होती है। अब हम बात कर लेते हैं इसके उपयोग, इसका उपयोग किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों इसका उपयोग हृदय रोग, मतलब अगर हार्ट फेल्योर हो गया है, हार्ट फेल्योर के केस में इसका उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग लो बीपी को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग दोस्तों किडनी फेल्योर के केस में भी किया जाता है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं जो ये इंजेक्शन होता है ये काम कैसे करता है। तो दोस्तों ये इंजेक्शन जो होता है ये हमारे ब्रेन की, किडनी की, आंतों की रिसेप्टर्स पे काम करता है। ये क्या करता है, जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनको रिलैक्स कर देता है, जिससे क्या होता है कि ब्लड वेसल्स में ब्लड का फ्लो और ऑक्सीजन का फ्लो बढ़ जाता है दोस्तों। दोस्तों और ये क्या करता है, किडनी में यूरिन का प्रोडक्शन बढ़ा देता है, जिससे क्या होता है कि किडनी में किसी प्रकार की इंजरी नहीं होती है। अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट के बारे में कि कौन-कौन से आपको कॉमन साइड इफेक्ट इसको इसके देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों आपको ईयर, फेस या फिर नेक पे गर्माहट महसूस हो सकती है। दोस्तों आपके सर में दर्द हो सकता है और दिल की धड़कन बढ़ सकती है। ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि क्या-क्या सावधानियां आपको रखनी चाहिए इस इंजेक्शन का इस्तेमाल करते समय। दोस्तों अगर एल्कोहल आप पीते हैं तो इस इंजेक्शन का इस्तेमाल ना करें। दोस्तों अगर प्रेगनेंसी है किसी माता के तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। अगर ब्रेस्ट फीडिंग है तो उस केस में इंजेक्शन सेफ है। अगर फ्रेंड्स किडनी या फिर लीवर की कोई बीमारी है आपको तो अपने डॉक्टर से सलाह लें, फिर इस इंजेक्शन का इस्तेमाल करें। अब हम बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि इस मेडिसिन को किन दवाइयों के साथ में नहीं देना चाहिए। फेनिटोइन इर्गोटामाइन के साथ में नहीं देना चाहिए दोस्तों, डॉक्साप्राम एकार्बोज के साथ में नहीं देना चाहिए और फेनिलेफ्रिन के साथ में इस मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि किन बीमारियों में इस इंजेक्शन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। दोस्तों अगर आपका डॉक्टर रिकमेंड करता है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि एंजाइना हो गई या फिर हृदय रोग है अगर आपको तो उस केस में नहीं किया जाता है। अगर कोरोनरी आर्टरी डिजीज है या फिर शुगर की बीमारी है तो उस केस में अपने डॉक्टर से एक बार सलाह लें, फिर इस इंजेक्शन का इस्तेमाल करें। अगर पेरिफेरल वेस्कुलर रोग है आपको, बीमारी है तो अपने डॉक्टर से सलाह लें, फिर इस इंजेक्शन का इस्तेमाल करें। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि इसका एंटीडोट क्या है। कहने का मतलब है अगर ये मेडिसिन किसी प्रकार का दुष्प्रभाव करती है शरीर पे, तो एंटीडोट इसके लिए क्या है? तो फ्रेंड्स, इसमें फेंटोलामाइन का इस्तेमाल किया जाता है अगर इसका कोई दुष्प्रभाव दिखता है इस मेडिसिन का। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि मार्केट में आपको किस नेम से और कितने रुपए का मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये dopamine injection करके ही आता है, जेनरिक नेम है। ये आपको बाईस रुपए का मिल जाएगा, फाइव एम एल होता है वन वायल में। Dopar 200 mg injection के नाम से मिल जाएगा फ्रेंड्स आपको सत्ताईस रुपए का। दोस्तों, Cardidop injection ट्वेंटी एट रुपए का आपको मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों, dopalim 200 mg injection आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।